प्रदेश के मुख्यमंत्री bhupesh baghel रायपुर एयरपोर्ट पर केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की। वहीं मुलाकात के बाद पत्रकारों से चर्चा करते हुए सीएम बघेल ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी को 2024 में 10 साल पूरे होंगे। लोग महंगाई बेरोजगारी से त्रस्त हैं। जो वादे केंद्र सरकार ने किए थे लोगों को सही कहीं पर भी दिखाई नहीं दिए। लोग महंगाई से परेशान हैं और उन्होंने कहा कि हम 2023 में भी जीतेंगे और 2024 में सभी लोकसभा सीटें जीतेंगे। सीएम ने राशन को लेकर कहा है कि केंद्र सरकार 5 किलो चावल देती है, हम लोग प्रति परिवार 35 किलो चावल दे रही हैं। छत्तीसगढ़ में अमित शाह के डबल इंजन वाले बयान पर पलटवार करते हुए उन्होंने कहा कि डबल इंजन की सरकार हिमाचल वाले ने नकार दी है और डबल इंजन की सरकार फेल हो चुकी है। कहा कि छत्तीसगढ़ की जनता जान चुकी है कि डबल इंजन की सरकार ट्रिपल इंजन है।
समय अमित शाह जी आए थे तो 65 पार की बात कहे थे, 65 पार की बात शाह साहब ने कही थी और उस समय मैंने कहा था वो अपने लिए नहीं कर रहे हैं, वो हमारे लिए कर रहे हैं। और वह यही कि हम 68 पार कर गए, अब तो 71 हमारे हैं, तो 2023 भी हमारा है, 2024 भी हमारा होगा। जनता जान चुकी है जो एनडीए की जो सरकार है <clears throat> 2024 में उनको 10 साल पूरे होंगे। महंगाई, बेरोजगारी से सब त्रस्त हैं और जो वादे केंद्र सरकार ने किए थे, रोजगार की बात है, वो कहीं लोगों को दिखाई नहीं दे रहा। महंगाई से लोग परेशान हैं। मैं समझता हूँ 2023 में तो हम जीतेंगे, 2024 भी हम सभी लोकसभा सीट जीतेंगे।